हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम bsc 2nd year में जो फिजिक्स का बुक है इलेक्ट्रॉनिक्स का, उससे एक चैप्टर है Digital Electronics, इससे हम important mcqs question के बारे में बात करेंगे। क्वेश्चन के साथ साथ आपको सॉल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाएगा, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी इसके बारे में पता चल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ पर है बाइनरी सिस्टम कंटेन्स, ऑप्शन आपको चार है। पहला है वन डिजिट, दूसरा है टू डिजिट्स, तीसरा है थ्री डिजिट्स, चौथा है फोर डिजिट्स। इसमें से कौन सा सही होगा? तो आपको पता होगा बाइनरी सिस्टम में केवल टू डिजिट्स होते हैं, यानी ऑप्शन बी आपका सही होगा। अब चलते हैं दूसरा क्वेश्चन पे। तो दूसरा क्वेश्चन है which of the following is correct expression for De Morgan theorem. तो यहाँ पर Digital Electronics में हमने डी मॉर्गन थ्योरम पढ़ा होगा, तो आपको इसमें से बताना है कि कौन सा यहाँ पर करेक्ट एक्सप्रेशन है डी मॉर्गन थ्योरम के लिए। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा है, फिर दूसरा ऑप्शन, ये तीसरा ऑप्शन और ये चौथा ऑप्शन। तो जैसे कि पता है आपको डी मॉर्गन थ्योरम में आपको दो एक्सप्रेशन देखने को मिलता है, जिसमें बी भी होता है और सी भी होता है, यानी दोनों एक्सप्रेशन डी मॉर्गन थ्योरम में होते हैं। तो यानी ऑप्शन डी है जो बोथ बी एंड सी, ये वाला करेक्ट होगा क्योंकि ये बी और सी दोनों करेक्ट एक्सप्रेशन है डी मॉर्गन थ्योरम के लिए। तो चलिए हम तीसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पर which of the following is a correct gate diagram for and gate. ठीक है, यहाँ पर आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो डायग्राम है वो एंड गेट को, अ, रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें से तीन ऑप्शन आपको, अ, डायग्राम है और चौथा है नन ऑफ these. तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर एंड गेट का करेक्ट डायग्राम है। तो आपने पढ़ा होगा जो ऑप्शन बी है ये वाला आपका करेक्ट डायग्राम है एंड गेट के लिए। तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे, फिगर दे देगा आपको, ऑप्शन में बताना होगा ये कौन सा गेट है, या गेट दे देगा आपको फिगर से बताना होगा कि कौन सा फिगर इसमें जो गेट पूछ रहा है वो बिलोंग करता है। तो ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आप ऐसे क्वेश्चन देख के प्रैक्टिस कर सकते हैं, कोई नया नहीं होने वाला है। तो चलिए हम चौथा क्वेश्चन देखते हैं। तो चौथा क्वेश्चन में दिया है, यहाँ पर एक फिगर दिया है, आपको इसमें से बताना है कि ये जो गेट है ये कौन सा गेट है। ठीक है, तो आपको इसमें ऑप्शन एंड गेट मिल रहा है, फिर यहाँ पर आपको और गेट मिल रहा है, और फिर जॉर गेट और फिर नंद गेट। ठीक है, तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो आपको बताना है कि कौन सा इसमें करेक्ट है। तो आपने पढ़ा होगा जो और गेट होता है, ओ आर और गेट, वही ये बिलोंग करता है, उसी का ये, अ, क्या कहते हैं गेट डायग्राम है। ठीक है, तो ये जो हुआ और गेट का, ठीक है, ये डायग्राम है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो आगे बात करें तो यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन दे दिया है, ये भी एक डायग्राम दिया है और आपसे पूछ रहा है कि चारों ऑप्शन में से एंड गेट या नॉर गेट या नॉट गेट या नॉन ऑफ these, इसमें से कौन सा बिलोंग करता है फॉलोइंग क्वेश्चन से। तो आपने पढ़ा होगा जो नॉट गेट होता है, ठीक है, नॉट गेट वो उसका जो गेट डायग्राम होता है वो ऐसे ही होता है, ठीक है। यहाँ पर आउटपुट आपने देखा होगा, यहाँ पर लिखा है ए बार, यानी जो भी हमने आउटपुट लिया है उसका रिवर्स। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा, यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपका नॉट होगा, नॉट गेट, ये नॉट गेट है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर छठवां क्वेश्चन यहाँ पर दे रहा है, यहाँ पर एक ट्रूथ टेबल दिया है, ये बता रहा है कि कौन से गेट के लिए ये दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आउटपुट क्या है, जीरो है, वन है, और यहाँ पर नहीं सॉरी इनपुट जीरो और वन है और आउटपुट यहाँ पर वन और जीरो है, यानी जीरो का रिवर्स वन हो गया और वन का रिवर्स जीरो हो गया। यानी ये कौन सा गेट में ऐसा होता है, नॉट गेट में होता है। यहाँ पर हमने देखा है कि जो भी हमने इनपुट लिया है उसका रिवर्स हो जा रहा है, तो ये नॉट गेट में होता है, ठीक है। यानी ये जो ट्रूथ टेबल है ये नॉट गेट के लिए बिलोंग करता है, यानी ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब चलिए हम सातवां क्वेश्चन देखते हैं। तो सातवां क्वेश्चन में पूछ रहा है which of the following is correct for binary number eleven comma one one zero one into decimal number. यानी ये जो नंबर है आपका one one comma one one zero one, इसको आपको डेसिमल नंबर में कन्वर्ट करना है। ये काफ़ी इजी होता है, तो यहाँ पर मैं कन्वर्ट करके नहीं दिखाऊंगा, मैं बस बता दे रहा हूँ आपको ऑप्शन ए करेक्ट होगा, आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया है। यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है जो कि एक्सप्रेशन है, आपको बताना है कि इसका जो वैल्यू होगा यहाँ पर जो मैंने क्वेश्चन मार्क रखा है यहाँ पर क्या होगा, ठीक है। तो ऑप्शन आपको पहला मिला है वन, दूसरा मिला है जीरो, तीसरा मिला नन ऑफ दिस, चौथा मिला बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो ऑप्शन बी है जीरो, ये इसके लिए करेक्ट होगा। ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, अगर आप इसे सॉल्व करते हैं तो दो लाइन के अंदर ही आपको आंसर प्राप्त हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर नवा क्वेश्चन दिया है, नवा क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर नवा क्वेश्चन दिया है, डेसिमल नंबर 49 को आपको बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करना है, ठीक है, ये आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ये मैं आप पे वो दे देता हूँ कि इसको आपको सॉल्व करना है, क्योंकि मैं सारा नहीं बताऊँ, ये काफ़ी ज़्यादा इजी है, आपको बस एलसीएम निकालना आना चाहिए, ठीक है, एलसीएम के बेसिस पे होता है। तो आप इसे ज़रूर से सॉल्व कीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। अब चलते हैं दसवां क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है, which of the following is referred as universal gate, ठीक है, जिसमें ऑप्शन ए मिला है आपको नंद गेट, बी है नॉर गेट और सी है बोथ ए एंड बी और डी है नन ऑफ दिस. आपको बताना है इसमें से कौन सा यूनिवर्सल गेट कहलाता है। तो जैसे कि आपको पता होगा नंद गेट को भी हम यूनिवर्सल गेट कहते हैं और नॉर गेट को भी हम यूनिवर्सल गेट कहते हैं। तो यानी दोनों ऑप्शन सही होगा और आप दो पे टिक लगा नहीं सकते हैं। और सी ऑप्शन है कि बोथ ए एंड बी, यानी ए एंड बी दोनों करेक्ट है, यानी ऑप्शन सी आपका, ऑप्शन सी आपका ये करेक्ट होगा, बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पर टोटल यहाँ पर दस क्वेश्चन मैंने अरेंज किया था। ये लगभग मैंने कंप्लीट टॉपिक को कवर कर लिया है। ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे अगर आना होगा तो। काफ़ी इजी क्वेश्चन इस चैप्टर से बनते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।